हेलो फ्रेंड्स आज के वीडियो में करेंगे हैं एक्सरसाइज से नूपाइंट टू का फॉस्टन नम्बर नाइन दोस्तों एट तक मैंने पिछले कुछ वीडियो में करा दिया है आप यूटूब के हमारे चैनल में जाके देख सकते हैं जिसका नाम है तैयारी तेखिए द फॉर इक्वाल पार्ट्स देखिए फोर इक्वाल पार्ट्स हैं आपर गौर कीजिए आप इसी एक्सराइस का कोशन नमबर टू जाई है हमने बढ़ाया था आपको उसमें ट्राइश सेक्शन था मतलब टीन इक्वाल पार्ट्स में बाट रहा था यहां पर क्या और फॉर यहां पर देखिए आगे में जोइनिंग भी है और बीच में एंडी भी है मतलब इससे क्या पता चला यह दुनों पॉइंट किनारे वाला तो बैठा देखिए देखिए गौर से इस लाइन सेग्मेंट को यह जो बहुत सारे पॉइंट्स है वह कितने भाग में बाट रहे हैं फोर इक्वाल पार्ट्स में तो गौर किजिए किसी रसी को अगर आपको चार भाग में बाटना हो तो आप क्या किजिए उसको तीन बार कातिएगा तम नों व कि कि यहां पर देखिए यह दो ती चार दरावर भाग में बढ़ गिया इस तरह से हमको क्या पॉला है इस तीनों पॉइंट का कोडिने निकालने बोल रहा है देखिए यहां पर गौर से पढ़िए फाइंड अपॉडिनेट्स और पॉइंट्स मतलब इन तीनों पॉइंट इसकि क्या निकालने मुला है कोडिनेट बीच डिवाइड मतलब यह ठीनों क्या कर रहा है इसको नान सेगमेंट जो इन एन पिए jN1 सिक समझ में आया किया कोशन कह रहा था तो उसमें दो कोडिनेट था क्यूगि इसमें यह चार ऐसली कॉडिनेट्ञत है तो बहुंत करें कि करना है तो यह क्या चारी वहला point देदेता है और ratio देता है आपको xy निकालने बोलता है यह वह ही प्रकार का है अब कुछ एका ratio का है तो देखे-र इसमें आपको डाकी यह दिया हुआ है आप निकाल सकते गवर से देखिए अगर आपको P का ratio निकालना है तो हम तो जानते हैं यह चारो एकवल पार्ट्स तो यह सम्झ वोख दिया और इस चारो क्या एक वल्पार्क्ठ सकते हैं फिर उसयो मां क्यों कोified कितना एक और राति सैयं कुल एक दो गो कि असके टुगा निकान भूप उसी परकार आर कीवकी आले कुछ विश्काय पबяла कर वाफ या थैस के परक आश्य पहले दीओ Crime करें तो इस पर जो एक टिए जबना से आप पर टीके इसके बाद करेंगे क्या हमको टिक सब्सक्राइब सबसे इस पहले याद रखिएगा यह जो हमारा किनारी किनाले लगता हो वो X1 Y1 X2 Y2 बता है और X1 Y1 X2 Y2 जो दिया हुआ है हमको वो तीनों कोडिनेट के लिए फिक्स रहेगा चाहे आप P का XY निकाली है चाहे Q का XY चाहे R का XY यह X1 Y1 X2 Y2 फिक्स है खाली रेशियो में चेंचे जाएगा पी के लिए जब लिखेगा तो रेशियो हमारा और वाँ ठीदिया राएगा क्यों के लिए टू-टू रहेगा और अहर के लिए ठीद्या बन रहे सुझ में आया तो देखे ये सबसे पहले लिखेंगे और से एक्सान चैनल अपारेल कितना मायनेस क्षचा अग करी तो एक व美味 to उसी प्रकार एक स्टू का वैंद उसकी तो रहान देखेThank vous यह जो सबकonna रहाए तो छाहलाव पहरेवुलगे क्या की तरके लए लेकान देखेंगे क्रूंस थे T P point के लिए M1 कितना देखिए 1 और M2 हमारा 3 पहला वाल आप M1 बोलते हैं दुसरा वाला को M2 बोलते हैं उसी प्रकार देखिए आपर लिखते हैं 4.Q Q के लिए हमारा ratio कितना है M1 बराबर 2 और M2 बराबर 2 उसी प्रकार 4.Q हम तीरों के एकी लाइन निकाल देते हैं ठीक है हमने सारे ratio को लिख दिया जिसका हम निकालेंगे points उसका उसके अनुसा ratio बैठा है ठीक है और यह हमारा fix आएगा देखिए करते हैं देखिए आपर लिखेंगे क्या therefore by using by using section formula कौन सब फर्मिला इसमान करेंगे हम लोग section formula क्या कहता है देखिए निकालते हैं पहले पी का निकाल लेते हैं पी का एक्स फर्मिला क्या होता है M1 x2 plus M2 x1 divided by M1 plus M2 यह होता है फर्मिला याद करने का तरीका उने बताया था नीचे वाले में आप ratio को जोड़ दीजिए और उपर में याद करने का तरीका क्या है 1-2 का combination वीचिया पलस फिर 2-1 का combination 1-2 मतलब M के में अगर 1 है तो X में 2 रहेगा M में अगर 2 है तो X में 1 रहेगा पसंद माया तो देखिए बाइठाते रहें M1 P के लिए M1 या P के लिए M1 देखिए कितना 1 है इंटू X2 तो सब के लिए fix है X2 का value 2 पलस P के लिए M2 चाहिए P के लिए देखिए M2 3 इंटू X1 X1 देखिए माइनस 2 divided by M1 पलस M2 मतलब 1 पलस 3 देखिए स्वाल करते हैं 2 एक आए 2 यहाँ पर देखिए 6 में 2 गट आएंगे माइनस है तो 6 में 2 गट आएंगे तो 4 लेकिन साइन किसका लगेगा माइनस का या बड़ा वला बोल सकते हैं आप नीचे में 4 तो देखिए या पर 4 चर पर जाएगा कितना 1 माइनस 1 तो P X कितना आया माइनस 1 उसी पर हम दो P Y निकाल लेंगे प Y का फर्मुला क्या होगा जस्त यह जो फर्मुला लिखे न वही होगा बस different क्या रहेगा वहाँ पर X2 के जागा Y2 रहेगा और X1 के जागा Y1 रहेगा तो फर्मुला लिख देते हैं M1 Y2 पलस M2 Y1 दिवाड़ेड़ वाई M1 पलस M2 ठीक है फर्मूला वाई है बस X2 का जागा Y2 वो X1 का जागा Y1 इसको देखें सॉल्ब करते हैं M1 किसके लिए P के लिए P के लिए M1 है 1 इंटू Y2 Y2 दो फिक्स है 8 पलस M2 का वैलू देखिए 3 इंटू Y1 का वैलू देखिए 2 अनीचे में M1 का वैलू 1 पलस M2 का वैलू 3 अब देखिए 8 को X से गुना करेंगे 8 पलस 3 दू नीचे अनीचे में 3 अरे को जोड़ेंगे तो 4 8 हर्चे कितना हो जाता है 14 बटा 4 यहां देखिए 7 दूनी 14 यहां पर 2 तो कितना है फाइनली 7 बाइ 2 यह हमारा है P का Y तो फाइनली इसको ऐसे लिए देंगे therefore P का X, Y is equal to P का X X का वैलू कितना निकाले हम लोग? माइनस 1, माइनस 1 कॉमा और Y का में लोग कितना निकाले? 7 बाइ 2 देखिए जिस परकार हम लोग P का X, Y निकाले उसी परकार हम लोग Q का भी X, Y निकालेंगे section formula का भी स्क्राइब कर सकते हैं चाहिए आप यहाँ पर गौर कीजिए यहाँ पर ratio same आप mid term का भी स्क्राइब कर सकते हैं करेंगे अभी देखिए देखिए हमने P का निकाल लिया था आप क्या करेंगे Q का तो Q में देखिए ratio same same है मतलब ratio जब same रहते हैं क्या करते हैं दो मिट्रन फर्म ला का स्थमाल करते हैं क्या होता है दिखेंगे धेरफोर by using सही मिटेज़़ फ़र्मूल त सब्सक्राइब सहीं इस निकालता हैM1 in abundance बैबन यहाद दा डिक्सवन पलस एक्स तू डिवाइडेड बाइड तू यह ओता है मिट्रम का फॉर्मुलार ठीक है एक्सिपर का विलू कितना है माइनस टू पलस एक्सटू का वाइलू तू डिवाइडड बाइट घटाएंगे तो यहां उपर में जीवाला जाया नीचे कटिवाrete टूरो क्यूंकी कम लिए इसका फ्र्मुला क्या होता हूं पर असम्स प्रश माइट चो को ऽ्यूण गाला । दोनों को जोड़ेंगे तो 10 वateur दो कितना एगा पांच तोmanina पर फिर से लिख देंगे लेंगे देखो क्यों का एक स화ी Japan के जैगा पांच यहां पर क्या निकल गया हमारा घुबश ऊ dönem तो क्या करेंगे आर का निकालेंगे आर के लिए फिर से सेक्षन फर्मुला में ठीक है यहां पर गौर किजिए आप थोड़ा सा इसे हमने मिट्रम इस्तमाल किया क्योंकि रेशियो सेम था आप सेक्षन फर्मुला सभी बनाईएगा रेशियो को लेके टूटू तो भी आपका अंसर यही आएगा जी लोगों कोई दिक्कत नहीं ठीक है आप किसी सभी बना सकते हैं आप मिट्रम इस्तमाल कर सकते हैं क्योंकि रेशियो से चलिए निकालते हम लोग आर वाला आर के लिए क्या करेंगे सेक्षन फर्मुला करेंगे पहले यह उतार लिए इसको देखिए बाई यूजिंग सेक्षन फर्मुला क्योंकि आर के लिए साहसे पहला आर का एक्स मितालते हैं तो फर्मुला क्या होगा वही M1 X2 पलस M2 X1 डिवाड़ेड़ वाई M1 पलस M1 देखिए M1 M1 का वेल्व कितना है किसके लिए? R के लिए R यहाँ पाले R का M1 का वेल्व है थे इन्टू X2 तो वही रहेगा X2 वेल्व 2 पलस M2 देखिए M2 का वेल्व 1 इन्टू X1 का वेल्व देखिए M2 माइनस 2 बठा दिए हमलों divided by m1 plus m2 मतलब 3 plus 1, बठा देते हैं 3 plus 1, देखे 3 दुनी 6, यहां plus minus minus 2 एक आए 2, divided by 3 अरे 4, देखे 6 में दो गट आएंगे 4 अनीचे भी 4, कट जाया कितना आएगा? 1, आर का x कितना आया? 1, उसी प्रकार आर का y निकाल लेते हैं, कितना आएगा देखे, इसका योई फर्मुल m1 y2 plus m2 y1 divided by m1 plus m2, वही combination, 1 के साथ 2, 2 के साथ 1, अनीचे में रेशियो को जोड़ देना है, देखे इसका solve करेंगे हम लोग, m1 का वहलू कितना है? 3 है, आपर देखे 3, into y2, y2 देखे यहां पर y2 का वहलू है 8, plus m2 का वहलू है, 1 बैठा दिये, into y1, y1 का वहलू है 2, divided by m1 plus m2, मतलब 3 plus 1, 3 plus 1, देखे 8, 3 है 24, पलस 2, 1 आए 2, नीचे में 3 अरे 4, 24 है 2 कितना होगी है, 26 बटा 4, काटिये इसको देखे, यह 13 टाइम में चला जायाएगा, 2 का टेवल में, यह 2 का टेवल में 2 टाइम से, तो हमारा कितना आया, 13 by 2, देखे, फाइनली इदर फिर से देखे, कर था लिए, बराबर, आध अग्स का वे लू कितना लुए, 1, आभावाी का वे लू कितना है, 13 by 2, यह हमारा निकल गया, आर का वे लू कितना है, क्या किया पी क्यूआर का रेशियो निकाला पहले रेशियो निकालना यह वार हमने तीनों का बारी बारी से कोटिरेंट निकाल लिया अगर आपको यहां पर गोले five equal parts equal parts seven equal parts तो भी आपसानी से कर सकते हैं ठीक है क्यारना क्या बस रेशियो पर ढूल लेना है और सब में एक सब्सक्राइब करेंगे दोस्तों करके तीनों का अंसार एक जगह भी लिख सकते हैं पिल का कितना आया था वन बाइवन कॉमा सेवन बाइटू और क्यों का हमने अभी निकाला और का यह अब तीनों के एक साथ लिखेगा हमारा आशार जाएगा तीस तरह से को करेंगे मिलते हैं दोस्ते अगले वीडियो में इस एक्सराइस का को सब्सक्राइब कर दें था